भारत और रूस ने नई ब्रामोस मिसाइल बनाने पर करार किया है इसकी महारक शम्ता पाकिस्तान के कई बढ़े शहरों तक होगी खास बात है कि इसके जरिये आतंकी ठिकानों को सटीकता से तबाह किया जा सकेगा ये दुनिया की सबसे तीज और सबसे घातक क्रूज मिसाइल है दुश्मनों पर ये आवाद से तीन गुनी तीज रफतार से वार करती है चीन और पाकिस्तान तो इसके नाम से भी खौफ खाते हैं ये है भारत का ब्रहमास्त ब्रहमोस अब तब ब्रहमोस मिसाइल और ज़्यादा ख़तरनाक होने वाली है चीन और पाकिस्तान तो पहले से इससे खौफ खाते थे पर अब उनका ये डर और जादा बढ़ने वाला है क्योंकि भारत और रूस मिलकर नई ब्रह्मोस मिसाईल बनाना जा रहे हैं जिसकी मारक शमता मौजुदा मिसाईल से दो गुना होगी फिलहाल इसकी मारक शमता तीन सो किलो मिटर तक है जिसे छे सो किलो मिटर तक बढ़ाने की योजना तैयार हो चुकी है इसे जमीन, जहाज, पंडुबी और लड़ाकु विमान कहीं से भी लौँच किया जा सकता है इसकी रफ्तार आवाज से तीन गुनी तेज है इसका नाम भारतिय ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मसकवा नदी पर रखा गया है अरुनाचल सीमा पर ब्रह्मोस की तैनाती से चीन पहले ही बौक लाया हुआ है वो खुले आम इस पर अपना विरोध भी जता चुका है मारक शमता बढ़ने से ना सिर्फ पाकिस्तान के सभी बड़े शहर इसके निशाने पर आ जाएंगे बलकि इससे नागरिकों को नुकसान पहुँचाए बगाए सैन ठेकानों को बेहत सटीकता से तबा भी किया जा सकता है यही नहीं आतंकियों के ठेकानों को नश्ट करने में भी इसका इस्तमाल किया जा सकता है क्यूंकि इसका वार इतना तीज और इतना सठीक होता है कि आतंकी और उनके launching pads इससे बची ही नहीं सकते पाकिस्तान के अंदर हर टार्गेट चाहे वो बंकर हो चाहे वो कमांड पोस्ट हो चाहे वो न्यूकलिर कमांड पोस्ट हो चाहे मिसाइल सैलो हो जो भी है प्रिपेड हो या अन्प्रिपेड हो हर एक को बड़ी असानी से उसको निकाला जा सकता है ब्रमोस 200 किलो पारम पर एक और 300 किलो ग्राम परमाणू विस फोटक ले जा सकती है इसकी सटीक ता एक मीटर तक चोड़े लक्ष को भी मार गिराने की है समंदर में तो ये पानी से महज 3 से 4 मीटर उपर उड़ती है यानि दुश्मन के जहाज को जब तक पता चलेगा तब तक मिसाइल उसे मार चुकी होगी अभी तक रूस और भारत चाहकर भी ब्रमोस की मार क्षमता को बढ़ा नहीं सकते थे क्योंकि इसकी वज़त ही भारत के MTCR यानि मिसाइल टेक्लोलोजी कंट्रोल रिजीम का सदस्य नहीं होना क्योंकि MTCR नियमों के मुताबिक सदस्य देश 300 किलोमिटर से अधिक रेंज की मिसाइल ग्रुप से बाहर के देशों को ना तो बेच सकते थे और ना ही उनके साथ मिलकर बना ही सकते थे पर भारत इसी साल जून में MTCR का सदस्य बन गया है इसी लिए गोवा में हुए द्विबक्षे समझाओते में भारत और रूस के बीच इस नई ब्रहमोस मिसाइल बनाने पर मुहर लग चुकी है प्रहमोस की खास बात यह है कि अपने निशानेत के पहुँचने के वक्त तक अपनी सुपर्सोनिक रफ़तार बढ़ाने पर काम चल रहा है इसका हैपर्सोनिक वर्जन अंडर डेवलप्मेंट है इसकी रफ़तार आवाज से आठ गुना तेज बताई जाती है उम्मीद की जा रही है कि ब्रह्मोस के इस हाइपरसोनिक वर्जन को अगले साल यानी 2017 मेटर्स किया जाए पर मौझूदा ब्रह्मोस भी दुश्मनों की नीन दुडाने के लिए काफी है क्योंकि इसके लक्ष को बीच रास्ते में भी बदला जा सकता है इसे ऐसे समझे मान लीजिये समंदर किनारे दुश्मन का जहाज खड़ा है करीब 500 किलोमीटर दूर से प्रित्वे मिसाइल इस पर छोड़ी जाती है लेकिन इसी बीच ये जहाज अपनी जगा बदल देता है तो इस सूरत में प्रित्वे मिसाइल उसी पुरानी जगा पर ही गिरेगी जहाँ जहाज पहले मौजूद था क्यूंकि ये मिसाइल हाफ गाइड़ होती है पर अगर इस जहाज को निशाना ब्रहमोस मिसाइल से बनाय गया है और इसे फायर करने के बाद टार्गेट जहाज अपनी जगा बदल भी लेता है तो ब्रहमोस का रास्ता बीच में ही बदल कर उसे नए टार्गेट पर हिट करने के लिए दोबारा गाइड किया जा सकता है यानि ये फुल गाइड़ मिसाइल है नतीजा जहाज की बरबादी यानि साफ है कि जब इसकी रेंज 600 किलोमेटर हो जाएगी तो चीन और पाकिस्तान का खौफ में आना लाजमी है यही नहीं ब्रह्मोस मिसाइल की इनी सारी खास्योतों की वरे से वियतनाम, फिलिपेंस, साथ अफरीका, ब्राजील और इंडोनेशा समेट 11 देशों ने इसे खरीदने की इच्छा जताई है नीर अटपुत के साथ प्रफुल श्रिवास्तो एवीपी नियूस दिली